पेट्रोल पंप पर तोड़फोड़ मारपीट करने के प्रकरण में प्रभावी कार्यवाही एक आरोपी गिरफ्तार। डीडवाना आरोपी द्वारा 13 अगस्त को रात्रि में पेट्रोल पंप के ऑफिस में तोड़फोड़ कर सेल्समैन के साथ मारपीट की गई। प्रकरण में पूर्व में एक आरोपी को गिरफ्तार किया जा चुका है। थाना खुनखुना पुलिस टीम की रही कार्यवाही राममूर्ति जोशी पुलिस अधीक्षक जिला नागौर के निर्देशानुसार विमलसिंह नेहरा अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक डीडवाना गोमाराम चौधरी वृताधिकारी डीडवाना के निकटतम सुपरविजन में बनवारीलाल थानाधिकारी खुनखुना के नेतृत्व में गठित टीम द्वारा पेट्रोल पंप पर तोड़फोड़ व मारपीट के प्रकरण संख्या 180 धारा जुर्म धारा 323, 341, 458, 504, 427 भा. दम सम में प्रभावी कार्यवाही करते हुए ग्राम पीडवा से एक आरोपी को दस्तयाब किया जाकर गिरफ्तार किया गया। प्रकरण में पूर्व में एक आरोपी को गिरफ्तार किया जा चुका है। प्रार्थी लोकेंद्र सिंह राठौड़ पुत्र शेर सिंह राठौड़ जाति राजपूत उम्र 46 साल निवासी बाठंडी पीएस खुनखुना हाल प्लॉट नम छियानवे कृष्णा नगर शेखावत मार्ग सिरसी रोड जयपुर पीएस वैशाली नगर जयपुर ने रिपोर्ट दी कि 13 अगस्त रात्रि करीबन दस तीस बजे एक ब्लैक रंग की गाड़ी पेट्रोल पंप पर तेल लेने आई। तब पंप पर सेल्समैन रमेश लोमरोड था, उससे बकवास करके गए थे। रात्रि करीबन बारह दशमलव तीन शून्य बजे वही काले रंग की गाड़ी वापस आई तो आते ही रमेश नोजल के पास जाने लगा तो दो जने लाठी लेकर गाड़ी से उतरे तो रमेश भागकर पंप कार्यालय में आ गया। अंदर से कुंडी लगा ली, फिर भी वे लोग ऑफिस के सामने गेट व सामने का कांच तोड़कर अंदर घुस गए व रमेश के साथ मारपीट हाथों व मुक्कों से की। इस प्रकार इन लोगों ने रात्रि के समय मेरे ऑफिस में अनाधिकृत प्रवेश कर सेल्समैन के साथ मारपीट की तथा ऑफिस में सारे शीशे तोड़कर नुकसान पहुंचाया है। मुंह से गंदी गालियां दी, फिर गाड़ी डीडवाना की तरफ लेकर भाग गए। उक्त रिपोर्ट गठित टीम द्वारा भरसक प्रयास किए जाकर एक आरोपी पंकज सिंह को गिरफ्तार किया गया। पूर्व में एक आरोपी अजीत सिंह उर्फ जितेंद्र सिंह को गिरफ्तार कर जे सी करवाया जा चुका है व घटना में प्रयुक्त वाहन को जब्त किया जा चुका है। गिरफ्तार अभियुक्त पंकज सिंह पुत्र गिरधारी सिंह जाति राजपूत उम्र 25 साल निवासी पीडवा पुलिस थाना खुनखुना को गिरफ्तार किया गया।